सभी भाई बहनों को जय सच्चिदानंद जी। आज की कहानी एक छोटी बालिका की है, जो कि बारह वर्ष की आयु में ही बहुत बड़ी संत बन गई थी। संत निवृत्तिनाथ ज्ञानेश्वर और सोपानदेव की छोटी बहन का नाम मुक्ताबाई था। जन्म से ही चारों भाई बहन सिद्ध योगी थे। बड़े भाई निवृत्तिनाथ ही सबके गुरु थे। चारों बच्चों को एक सन्यासी के बच्चे मानकर कट्टरवादियों ने उन्हें समाज से बाहर कर दिया था। कोई भी उनकी मदद नहीं करता था। पेट की भूख मिटाने के लिए चारों बच्चे भिक्षा मांगने जाते थे। एक बार दीपावली के दिन बारह बरस की मुक्ताबाई अपने भाई निवृत्तिनाथ से पूछती है कि भैया, आज दीपावली है, मैं आप सब के लिए क्या बनाऊं? तो निवृत्तिनाथ ने कहा, बहन, मुझे तो मीठे चिल्ले अच्छे लगते हैं। तभी भाई ज्ञानेश्वर ने कहा, मुझे तो तीखे चिल्ले पसंद है। यह सुनकर मुक्ताबाई खुशी से बोल पड़ी, मीठे भी बनाऊंगी और नमकीन भी, आज तो दीपावली है। लेकिन मुक्ताबाई ने अंदर जाकर देखा तो तवा ही नहीं था, क्योंकि विसोबा चाटी ने रात में ही सारे बर्तन चोरी करवा दिए थे। बिना तवे के चिल्ले कैसे बनेंगे? वह बोली, भैया, मैं कुम्हार के यहाँ से रोटी सेकने का तवा ले आती हूँ। ऐसा कहकर वह तवा लाने के लिए निकल पड़ी। लेकिन विसोबा चाटी ने सभी कुम्हारों को डांटकर मना कर दिया था कि खबरदार, किसी ने भी इसको तवा दिया तो मैं तुम्हें जाति से बाहर करवा दूंगा। डर के मारे किसी भी कुम्हार ने मुक्ताबाई को तवा नहीं दिया। जब मुक्ता घर वापस लौट रही थी तो विसोबा चाटी ने पूछा, क्यों, कहाँ गई थी? मुक्ता ने बड़ी सरलता से उत्तर दिया, मैं तो बाहर तवा लेने गई थी, लेकिन कोई देता ही नहीं। मुक्ताबाई जब घर पहुंची तो ज्ञानेश्वर ने उसकी उदासी का कारण पूछा तो मुक्ता ने सारा हाल सुना दिया। ज्ञानेश्वर ने कहा, बहन कोई बात नहीं, तू आटा तो मिला। मुक्ताबाई ने कहा, आटा तो मिला मिलाया है। ज्ञानेश्वर ने अपनी पीठ नंगी करके वही बैठ गए। उन योगीराज ने प्राणों का संयम करके अपनी पीठ पर अग्नि की भावना की तो पीठ तपते हुए तवे की तरह लाल हो गई और कहा, बहन जितने चिल्ले सेकने हो इस पर सेक लो। मुक्ताबाई तो स्वयं योगिनी थी और अपने भाइयों की शक्ति को जानती थी। उसने बहुत से मीठे और नमकीन चिल्ले बना लिए और फिर कहा, भैया अपने तवे को शीतल कर दो। जब तीनों भाइयों ने भोजन कर लिया था, इतने में एक बड़ा सा कुत्ता आया और बाकी चिल्ले लेकर भागा। तो भाई निवृत्तिनाथ ने कहा, अरे मुक्ता, जल्दी मार इस कुत्ते को, तेरे हिस्से के चिल्ले वह ले जा रहा है, तू भूखी रह जाएगी। मुक्ताबाई ने कहा, मारू किसे, विट्ठल ही तो कुत्ता बनकर आए हैं। विट्ठल काला कलूटा रूप लेकर आए हैं, उनको मैं भला क्यों मारूं? तीनों भाई हंस पड़े। ज्ञानेश्वर ने पूछा, जो तेरे चिल्ले ले गया वह काला कलूटा विट्ठल है तो विसोबा चाटी क्या है? मुक्ताबाई ने कहा, वे भी तो विट्ठल ही है। अलग अलग मन का अलग अलग स्वभाव होता है, लेकिन चेतना तो सब में विट्ठल की ही है, इसलिए विसोबा चाटी भी विट्ठल है। विसोबा चाटी कुम्हार के घर से ही मुक्ताबाई का पीछा कर रहा था। वह यह देखना चाहता था कि तवा न मिलने पर ये सब क्या करते हैं। वह दीवार के पीछे से सारा खेल देख रहा था। मुक्ताबाई के शब्द सुनकर विसोबा चाटी भागता हुआ आया और मुक्ताबाई के चरणों में गिर पड़ा और कहने लगा, मुक्ता देवी मुझे माफ़ कर दो, मेरे जैसा धर्मी कौन होगा? मैंने आप लोगों को बहुत सताया है, आप लोग मुझे माफ़ कर दे और मुझे अपनी शरण में ले ले।
आप सभी अवतारी पुरुष है। सब में विट्ठल देखने की भावना में आप सब सफल हो गए हैं। मैं उम्र में तो आपसे बड़ा हूँ, लेकिन ज्ञान में बहुत तुच्छ हूँ। आप मुझे अपने चरणों में स्थान दे दे। कई दिनों तक विसोबा चाटी प्रार्थना करता रहा। आखिर में उसके पश्चाताप को देखकर निवृत्तिनाथ ने उसे उपदेश दिया और मुक्ताबाई ने दीक्षा दी। वही विसोबा चाटी प्रसिद्ध महात्मा विसोबा खेचर हो गए। बाद में संत नामदेव जी को दीक्षा विसोबा खेचर ने ही दी थी।